नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Examgurooji के वीडियो क्लासेस में। और आज हम, ये हमारी इकतीसवीं क्लास है, सॉरी थर्टी नंबर की क्लास है। और आज हम, अ, जो आपके खाद्य प्रसंस्करण है, नया टॉपिक है, ठीक है, खाद्य प्रसंस्करण है और इस टॉपिक की चर्चा करेंगे। इस टॉपिक को प्रीलिम्स में भी जोड़ दिया गया है, नया जोड़ा गया है प्रीलिम्स में, पहले ज़्यादा प्रीलिम्स में इसको। चलिए तो फटाफट वीडियो की लिंक को सभी मित्रों तक शेयर कर दीजिएगा और हम स्टार्ट करते हैं आज इस टॉपिक को। शानदार तरीके से समझेंगे, दो से तीन क्लास में हम इसे कवर करने का प्रयास करेंगे। यहाँ से कैसे प्रश्न बने हैं पिछले एग्जाम्स में वो भी आपके सामने लेकर के आएंगे। और कल की जो क्लास थी, हमने कल की क्लास में भारत की जनगणना को समझा था कि भारत की जनगणना में जो जनसंख्या वृद्धि दर है, वृद्धि दर किसे कहते हैं, प्रवास किसे कहते हैं, उत्प्रवास क्या होता है, आप्रवासी क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों की चर्चा की थी। और कॉन्सेप्ट वाइज जो क्वेश्चन हैं वो जनगणना के पोर्शन से कैसे बनते हैं, तो जनगणना वाले चैप्टर से कैसे बन सकते हैं क्वेश्चन, जिसमें पाँच अंक का क्वेश्चन और ग्यारह अंक का क्वेश्चन बनने की संभावना है। सीधा सीधा प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि जनसंख्या वृद्धि के कारण बताइए, या उन्नीस सौ एक से दो हज़ार एक तक की जनगणना में हुए विभिन्न प्रकार के उतार चढ़ाव जो हुए हैं वो भी मैंने आपको बताया था कि उन्नीस सौ ग्यारह के पहले जनसंख्या की स्थिति क्या थी, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस के बीच में जनसंख्या की वृद्धि दर नकारात्मक रही, मतलब बढ़ने की बात छोड़ दो, घट गई। कारण क्या था? अकाल पड़े, ठीक है, भुखमरी हुई, महामारियां फैली, मृत्यु दर बहुत बढ़ गई, जन्म दर की अपेक्षा ज़्यादा हो गई और इस प्रकार से नकारात्मक वृद्धि हुई। उन्नीस सौ इक्कीस को जनसंख्या विभाजक वर्ष इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसके बाद से जनसंख्या ने तीव्र गति से वृद्धि की और लगातार जन्म दर जो है कम कम हुई, लेकिन मृत्यु दर बहुत तेजी से कम होती गई। मैंने बताया था बयालीस से बयालीस प्रति हजार से जन्म दर सैंतीस दशमलव दो प्रति हजार आई, जबकि मृत्यु दर अट्ठाईस दशमलव नौ प्रति हजार से पंद्रह दशमलव जीरो प्रति हजार पे आ गई थी उन्नीस सौ इक्यावन तक। तो एक बड़ा हमें चीज़ें, बहुत अलग-अलग चीज़ें देखने के लिए मिली। आज का जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक की चर्चा करें तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है खाद्य प्रसंस्करण। क्या है टॉपिक? खाद्य प्रसंस्करण की हमें चर्चा करना है।
और इस चर्चा को शुरू करने के पहले मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि ये जो नोट्स हैं इसमें बहुत शानदार तरीके से खाद्य प्रसंस्करण को आ, अच्छे से डिफाइन किया गया है। तो अभी तक आपने ऑर्डर नहीं किए हैं नोट्स तो ऑर्डर कर दीजिए। यदि पहली बार मेंस की कोई चीज़ ले रहे हैं, मेंस के नोट्स तो पहली बार ही हमारे यहाँ लॉन्च हुए हैं, लेकिन इसके पहले यदि मेंस का वीडियो कोर्स लिया है या प्रीलिम्स का भी वीडियो कोर्स लिया है या फिर प्रीलिम्स के आपने नोट्स लिए थे या फिर जो हमारी तेरह सौ पंचानवे की daily answer writing practice programme चल रहा था उसको ज्वाइन किया था, तो ये मात्र आपको सत्रह सौ निन्यानवे मिल जाएंगे, अन्यथा उन्नीस सौ निन्यानवे में आपको मिलेंगे। पाँच दिसंबर तक आप लोग बुक कीजिएगा, पाँच दिसंबर तक ये ऑफर चलेगा, पाँच दिसंबर के बाद ऑफर ख़त्म हो जाएगा, ये प्राइस हो जाएगा। पाँच दिसंबर के बाद आपके नोट्स डिस्पैच करना शुरू कर दिए जाएंगे, तो देरी मत कीजिए, फटाफट, बिल्कुल अफोर्डेबल हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में तैंतीस बुकलेट मिलने वाली हैं। सभी बुकलेट यूनिट वाइज रखी गई हैं। जैसे मध्य प्रदेश की रियासतें आप देख रहे हैं, प्रश्न पत्र वन खंड ए इकाई पांच, पांचवी यूनिट की एक बुकलेट है आपके पास। ऐसे ही प्रश्न पत्र, जैसे पहला प्रश्न पत्र है इतिहास की पांच यूनिट हैं, ऐसे ही दूसरा पहले प्रश्न पत्र का जो खंड बा है उसमें आपकी भूगोल से संबंधित पांच यूनिट हैं, ठीक है। तो ऐसे ही हम लोगों ने क्या कर दिया है, यूनिट वाइज ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो यूनिट वाइज रखी हुई हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और खाद्य प्रसंस्करण को स्टार्ट करते हैं कि खाद्य प्रसंस्करण क्या होता है, right. Good evening everyone, good evening. फटाफट कमेंट करके बताइए प्रॉपर तरीके से आवाज आ रही है। वीडियो की लिंक को सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज का जो चैप्टर है बहुत शानदार सा चैप्टर है और खाद्य प्रसंस्करण एक इंटरेस्टेड चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है, क्योंकि ये जो यहाँ से जो प्रश्न आपके एग्जाम्स में बनते हैं वो कॉन्सेप्ट वाइज ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं। यहाँ से आपको थ्योरी वगैरह जो है लिखने के लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप इसको अच्छे से डील कर पाएंगे, अच्छे से लिख पाएंगे। थ्री मार्कर प्रश्न कैसे बन सकते हैं, पाँच अंक का प्रश्न कैसे पूछा जाएगा, ग्यारह अंक का प्रश्न कैसे बनेगा, सारी चीज़ों की चर्चा करेंगे नेक्स्ट क्लास में, और कौन-कौन से उद्योग होंगे इसकी चर्चा कल की क्लास में करेंगे। लेकिन आज हम समझ लेते हैं खाद्य प्रसंस्करण क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई और इसका अर्थ क्या होता है और इसकी संभावनाएं कल के चैप्टर में चर्चा करेंगे, लेकिन आज हम इसकी आवश्यकता और महत्व पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले खाद्य प्रसंस्करण क्या है, खाद्य प्रसंस्करण क्या है? खाद्य प्रसंस्करण जो एक ही शब्द में आपने लिखा देखा होगा, ये खाद्य प्रसंस्करण क्या है और इसकी शुरुआत कब हुई है, ठीक है, इसकी शुरुआत कब हुई है इसको समझना जरूरी है।
खाद्य का सबसे पहले हम अर्थ समझ लें कि इसका जो अर्थ है वो क्या है, तो इसको हम दो भागों में डिवाइड करके इसका अर्थ समझ लेते हैं। खाद्य का अर्थ है, यहाँ पे एक जगह रखते हैं हम खाद्य और एक जगह रखते हैं हम प्रसंस्करण, ठीक है। दोनों का अर्थ समझना है। खाद्य का अर्थ क्या होगा? खाद्य का अर्थ होगा खाने योग्य, खाने योग्य, ठीक है, या खाए जाने वाले पदार्थ, ठीक है। खाद्य का मतलब हो जाना खाए जाने वाले पदार्थ, खाए जाने वाले वाले पदार्थ जो होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें बोलते हैं हम खाद्य पदार्थ, राइट। ऐसे पदार्थ जिनको हम खाते हैं, चाहे वो आपका गेहूं है, मक्का है, इसके अलावा गन्ना है, सारी चीजें जिनको भी हम खाते हैं, मूंगफली वगैरह, इसके अलावा पोल्ट्री, पोल्ट्री चीज हो गई, दूध और दूध से बने हुए खाद्य पदार्थ हो गए, ये सब के सब कैसे हैं? खाद्य, जिनको हम खाते हैं या जिनका हम भक्षण करते हैं उनको हम खाद्य बोलते हैं, ठीक है, जो खाए जा सकते हैं। दूसरा है यहाँ पे प्रसंस्करण। प्रसंस्करण का मतलब है किसी भी चीज को, किसी भी चीज को प्रोसेस करके और उपयोगी बनाना, ठीक है, प्रोसेस करके या संरक्षित करके, ठीक है, इंग्लिश में उसे प्रोसेस करके, प्रोसेस करके, करके या संरक्षित करके, संरक्षित करके उपयोगी बनाना, ठीक है, उपयोगी बनाना, उपयोगी बनाना। ये आपका प्रीलिम्स में भी है, याद रखिएगा, प्रीलिम्स में भी है और प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग प्रीलिम्स में कैसे प्रश्न पूछे गए हैं वो भी आपको बता दूंगा। तो फटाफट वीडियो की लिंक को अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर कीजिए, संख्या बहुत कम है आप लोगों की। सर इंग्लिश मीडियम नोट्स कब अवेलेबल होंगे? इंग्लिश मीडियम पे अब काम शुरू हो गया है तो इंग्लिश मीडियम भी बहुत जल्द लॉन्च कर दिए जाएंगे, लगातार काम चल रहा है। तो इस चीज से आपको क्या समझ में आता है? यहां से आपको दो चीजें समझ में आना चाहिए। एक तो ये कि खाद्य प्रसंस्करण का अर्थ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। खाद्य का मतलब है खाए जाने वाले पदार्थ और प्रसंस्करण का मतलब है प्रोसेस करके या संरक्षित करके उनको और अधिक उपयोगी बनाना। इसी को हम खाद्य प्रसंस्करण कहते हैं। खाद्य प्रसंस्करण का सीधा सा एक परिभाषा आपसे पूछी जाए तो आप सीधी सी एक परिभाषा लिख सकते हैं कि खाद्य पदार्थों को संरक्षित या प्रोसेस करके और उपयोगी बनाने की प्रक्रिया को ही हम खाद्य प्रसंस्करण कहते हैं, या फिर खाद्य पदार्थों को नष्ट होने से बचाने की प्रक्रिया को ही हम खाद्य प्रसंस्करण या फूड प्रोसेसिंग कहते हैं।
अब हम थोड़ा सा इसके इतिहास की चर्चा कर लेते हैं कि इसका जो इतिहास रहा है, ये इसकी जो शुरुआत रही है, इसकी जो शुरुआत है वो कहाँ से मानी जाती है, इसको कहाँ से शुरू हुआ। तो सबसे पहले बात है 1810 की। कब की है? बात है 1810 की। इस समय एक वैज्ञानिक हुए और वैज्ञानिक का नाम है निकोलस एपर्ट। वैज्ञानिक का नाम है निकोलस एपर्ट। ये निकोलस एपर्ट नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले क्या किया कि इन्होंने इन्होंने जो सड़ने वाले खाद्य पदार्थ थे या नष्ट होने वाले खाद्य पदार्थ थे उन पर कुछ प्रयोग किए और प्रयोग करने के बाद में इन्होंने ये सिद्ध किया कि इनको कैसे हम जल्दी सड़ने से या जल्दी नष्ट होने से थोड़ा सा लंबे समय तक बना सकते हैं। तो इसी कारण से इनके द्वारा, निकोलस एपर्ट के द्वारा खाद्य प्रसंस्करण की एक शुरुआत की गई और खाद्य प्रसंस्करण की इनके द्वारा शुरुआत की गई। तो इसी कारण से इनको क्या कहा जाता है, तो खाद्य प्रसंस्करण का जनक कहा जाता है। इसीलिए इन्हें खाद्य प्रसंस्करण का जनक कहा जाता है, खाद्य प्रसंस्करण का पिता या जनक कहा जाता है, खाद्य प्रसंस्करण का जनक कहा जाता है इनको या पिता कहा जाता है। ये प्रश्न आपके प्रीलिम्स में बन सकता है कि खाद्य प्रसंस्करण की शुरुआत कब हुई और खाद्य प्रसंस्करण की शुरुआत किसने की या खाद्य प्रसंस्करण का जनक कौन सा व्यक्ति है, राइट। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ें, क्या इस क्षेत्र में इसके अलावा फिर आगे और कौन-कौन से सुधार देखे गए। तो 1810 के बाद एक लंबे समय के बाद बात करें 1864 की, तो 1864 में यहाँ पे हमें एक और वैज्ञानिक देखने के लिए मिलते हैं और नाम आप लोग जानते ही होंगे, जिनका नाम है लुई पाश्चर। ठीक है, लुई पाश्चर। लुई पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने खाद्य पदार्थों को सड़ने से, जैसे अंगूर की जो शराब होती है, अंगूर की शराब बहुत जल्दी खराब हो जाती थी क्योंकि उसमें जीवाणु जो है उसको नष्ट करने का काम शुरू कर देते थे, तो बहुत जल्द वो खराब हो जाती थी। तो लुई पाश्चर ने 1864 में क्या किया कि इन्होंने अंगूर की शराब पर और विभिन्न किण्वनीकृत क्रिया के द्वारा खराब होने वाले पदार्थों पर शोध किया और उस शोध के माध्यम से उन्होंने अंगूर की शराब, अंगूर की शराब, इसके अलावा बहुत सारी शराबें जो उस समय चल रही थीं उन शराबों पर उन्होंने शोध किया। इसके अलावा दूध जो है सड़ करके दूध जो है दही के रूप में परिवर्तित हो जाता है, इस पर उन्होंने दूध सड़ेगा तो दूध जो है दूध में खटास आती है तो वो दही बन जाता है। तो दूध का दही बनना किस कारण से हो रहा है, दूध में ऐसे कौन से बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं जिसके कारण वो धीरे से वो बैक्टीरिया दूध को बदल करके और जमा देते हैं, अर्थात दही के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। तो इन्होंने क्या किया, अठारह में लुई पाश्चर ने विभिन्न प्रकार के जीवाणुओं पे शोध की। किस पे शोध की? जीवाणुओं पर शोध की इन्होंने, और जीवाणुओं पर शोध की इन्होंने, जीवाणुओं पर इन्होंने शोध की और दूध से दही का बनना लैक्टिक अम्ल का कारण बताया। अंगूर की शराब का नष्ट होना किण्वनीकरण की क्रिया जो है बनती है, जिस कारण से वो फिर शराब हो जाती है, जीवाणुओं की क्रियाशीलता बढ़ जाती है तो खराब हो जाती है। बाद में फिर इनका जो प्रयोग है ये बहुत बड़ा हो गया और दूध को कैसे बचाया जाए, तो दूध को बचाने के लिए इन्होंने पाश्चुरीकरण की स्थिति भी बता दी। पाश्चुरीकरण की स्थिति भी बता दी कि यदि हम दूध को एक निश्चित तापक्रम पर गर्म करें और गर्म करते करते वो जो जीवाणु हैं जो आगे चल के लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित होने वाले हैं, उन जीवाणुओं की मूल या स्थिति को ही हम नष्ट कर दें गर्मी के कारण, तो फिर जो है लंबे समय तक दूध हमारा खराब नहीं होगा। तो पाश्चुरीकरण की जो क्रिया है ऐसे ही इसका विकास हुआ था। इसके अलावा फिर बाद में तो आपने ये भी सुना होगा कि इन्होंने जो कुत्ता काटता है, कुत्ता है, बंदर है, खरगोश है, बिल्ली है, इनकी लार में एक जीवाणु पाया जाता है, ठीक है, रेबीज वायरस, वायरस पाया जाता है, उसकी भी खोज इन्होंने की थी, ठीक है। तो रेबीज वगैरह की खोज भी इन्होंने की है, तो इनके बारे में बहुत सारी चीजें जो है चलती हैं। तो ये तो एक छोटा सा इतिहास की हम चर्चा कर रहे थे। अब उसी इतिहास को हम थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और आगे बढ़ा करके हम आपको ये समझाने का प्रयास करेंगे कि एक ये क्रिया उन्नीस सौ अठारह सौ चौसठ की है। अठारह सौ चौसठ के लंबे समय तक फिर धीरे धीरे ग्रामीण स्तर पर खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा दिया गया और ग्रामीण स्तर पर जो बढ़ावा दिया गया वो ध्यान से सुनिए, ग्रामीण क्षेत्रों में इसको क्या बढ़ावा दिया गया, तो ग्रामीण क्षेत्रों में खाद्य प्रसंस्करण के कौन-कौन से रूप जो है उस समय प्रचलित होते थे, तो वो भी आप समझ लीजिए। ग्रामीण क्षेत्रों में क्या-क्या किया जाता था खाद्य को सड़ने से या बचाने से या बेमौसम प्राप्त करने के लिए, इसके महत्व में तो हम समझेंगे, लेकिन कौन-कौन सी चीजें आई हैं वो भी हम यहाँ पे समझेंगे और फिर आपका कैसा प्रश्न बनेगा। सर आज आपने नोट्स का डेमो दिखाने का बोला था, तो फिर आज आपने दिखाया क्यों नहीं है? मेरी अकेली नहीं कई छात्रों की मांग है, कृपया कर सर नोट्सों का डेमो जरूर दिखाएं जिससे चेक कर सकें हम लोग।
आर एन नरवैया जी बोल रहे हैं कि डेमो दिखा दीजिए। डेमो मैं, मैंने ये नहीं बोला था कल भी आपसे, यदि आप फिर भी वीडियो एक बार चला के देख सकते हैं, मैंने ये नहीं बोला था कि मैं कल आपको दिखा ही दूंगा। मैंने ये बोला था कि मैं कोशिश करूंगा कि कल या दो चार दिन के अंदर अंदर मैं आपको डेमो दिखा दूंगा। अभी जो है डेमो अवेलेबल नहीं हो पाएगा और लगभग लगभग एक क्लास रहेगी जिस क्लास के माध्यम से आपको यहाँ पे उसकी पीडीएफ फॉर्म में दिखाया जाएगा। ऐसा यदि मैं आपको नोट्स खोल के दिखाऊंगा तो कुछ भी उसमें समझ में आने वाला नहीं है। इसके लिए आपके पास जो प्रीलिम्स के नोट्स हैं, डिजाइनिंग वैसी रहेगी, कंटेंट मेंस के अकॉर्डिंग है, बस यही है, ठीक है। और बहुत शानदार से नोट्स हैं और इतने ज़्यादा अफोर्डेबल हैं, अफोर्डेबल हैं कि आप उन्नीस सौ निन्यानवे में तैंतीस बुकलेट अभी आप बुक कर पा रहे हैं। तैंतीस बुकलेट आपके घर तक विथ कोरियर चार्ज आप तक पहुंच जाएंगी। आप ये समझ लीजिए कि कंटेंट को बनाया गया है, कंटेंट को डिजाइन किया गया है, कंटेंट को टाइप करवाया गया है, कंटेंट को उसके बाद में फिर प्रिंट किया गया है। तैंतीस सौ पेज जब प्रिंट, तैंतीस सौ बुकलेट हैं तो उसमें कितने पेज होंगे, ये सब प्रिंट करने के बाद में, फिर पैक करने के बाद में पैकिंग की कॉस्ट और फिर ट्रांसपोर्ट के, ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट और फिर कोरियर का चार्ज, ये सारी चीज़ें मिला के आपको घर पे टोटल पड़ रहे हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में। आप सोच लीजिए, इसमें कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है। तो यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि आप सभी लोगों की डिमांड है तो एक ज़रूर आपको डेमो दिखा दिया जाएगा, लेकिन आपको दो से चार दिन का वक्त लग सकता है। फिर भी मैं आपसे यही बात कह रहा हूँ, राइट। अब आगे बढ़ते हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में किन किन आ, किस आधार पे इसका संरक्षण किया गया, कैसे खाद्य पदार्थों को संरक्षित किया गया। तो देखिए, बेमौसम आज ग्रामीण क्षेत्रों में क्या हुआ, दाल का समय आया, खरीफ ऋतु समाप्त हुई, आज अभी जो है हाल में ही खरीफ ऋतु समाप्त हुई है, दालों की कटाई हुई है, उड़द मूंग सब काट लिया गया है। उड़द मूंग काटने के बाद क्या किया, अब ये उड़द मूंग का हम और क्या कर सकते हैं, तो लोगों ने पापड़ बनाने शुरू कर दिए, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में पापड़ बनाना शुरू किया, पापड़ बनाना शुरू कर दिया। पापड़ से क्या होता है कि उसी चीज को गला करके और पीस करके और उसकी नमी खत्म कर दी जाती है। किसी भी खाद्य पदार्थ को खराब होने के लिए क्या चाहिए, नमी सबसे महत्वपूर्ण होती है। और यदि आपने नमी को कम करके कुल ठोस मात्रा की प्रतिशतता बढ़ा दी है तो वो खाद्य पदार्थ आपका खराब नहीं होगा। और अनाजों को भंडारण करते समय 12% से कम नमी होना चाहिए, 12% नमी होना चाहिए या 12% से कम नमी होना चाहिए। यदि इससे ज़्यादा नमी है तो चाहे आपका गेहूं हो, सरसों हो, कोई भी हो, वो नष्ट हो जाएगा, उसमें फफूंद लगेगी, धीरे-धीरे सड़ना शुरू हो जाएगा। तो पापड़ बनाना शुरू कर दिया। पापड़ के अलावा इन्होंने अचार बनाना शुरू कर दिया। अचार के अलावा इन्होंने मुरब्बा शुरू किया, मुरब्बा जो कि हमें आगे पढ़ने भी है, ठीक है। धीरे धीरे फिर जब विकास होता गया तो शहरी क्षेत्र में आप देखते हैं केचप है, ठीक है, जैम है, जेली है, जैम है, जेली है, केचप है, वर्ली वाटर है, कॉर्डियल है, नेक्टर है, बहुत सारे पेय पदार्थ भी बनाए गए और बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्रों में भी इनको संरक्षित करने का प्रयास किया गया। लेकिन अब हम ये देखें कि 1864 के बाद फिर क्या हुआ इस क्षेत्र में, तो इस क्षेत्र में सरकार ने इस ओर विशेष ध्यान नहीं दिया। पहले सरकार ने कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई, क्योंकि जनसंख्या जिस तरह से फिर ग्रो कर रही थी, जनसंख्या जिस तरह से बढ़ रही थी और खाद्यान्न की आपूर्ति घट रही थी और समय से जो है खाद्यान्न की आपूर्ति नहीं हो रही थी। दो चीजें देखने के लिए मिली मार्केट में कि जब आपूर्ति हुई, आपूर्ति अधिक हुई, आपूर्ति अधिक हुई तो एकाएक से आपूर्ति अधिक होती थी तो जो है मांग निश्चित तौर पे क्या हो जाती है, मांग कम हो जाती थी, ठीक है, कम हो जाती थी। जब आपूर्ति ज्यादा होगी तो फिर मांग भी वैसे ही कम हो जाती है। जैसे 10 लोग टमाटर खरीदने वाले हैं और मार्केट में 20 किलो टमाटर आ गए हैं, 10 लोग एक एक किलो टमाटर खरीदने के लिए आए थे और टमाटर बेचने वाले 10 लोग 2-2 किलो टमाटर लेके आ गए, तो फिर खरीदार कम है और बेचने वाले ज़्यादा है। तो ऐसी स्थिति में क्या होती है, कंपटीशन बढ़ता है। वो बोलते हैं हमारे टमाटर खरीद लो, हम 8 रुपये किलो दे रहे हैं, कोई बोलता है हमारे टमाटर खरीद लो, हम 7 रुपये दे रहे हैं। तो फिर डिमांड चूंकि कम है इसलिए क्या होता है कि रेट गिरता है। और जब डिमांड बढ़ती है तो कब बढ़ती है, खरीदार आ जाए 20 और टमाटर हो 10 किलो, तो फिर एक बोलेगा हमको दे दो, हम आपको 10 रुपए किलो में खरीद लेंगे, दूसरा बोलेगा हम 12 रुपए किलो में खरीद लेंगे। तो जब मांग होती है अधिक और आपूर्ति होती है कम तो फिर जो है रेट बढ़ता है। तो ऐसी चीजें जब सरकार ने ये देखा और विभिन्न प्रकार के आंकड़ों में ये देखा गया कि अब मार्केट में कभी-कभी क्या होता है कि बहुत उछाल और बहुत नीचे तक चला जाता है, कभी-कभी मिट्टी के भाव में सामग्रियों को बेचना पड़ता है और कभी-कभी उनको बहुत हाई कॉस्ट पर खरीदना पड़ता है। तो ये जो परिवर्तन है, ये जो डिफरेंस है, इसको कैसे कम किया जाएगा, तो विभिन्न प्रकार के वैज्ञानिकों ने उस पर शोध किया और ये सोचा कि यदि हम समय रहते इनका क्या कर पाएं, संरक्षण कर पाएं, संरक्षित कर पाएं, तो फिर इस पर हम क्या कर सकते हैं, इसके जो ये हमें भाव में डिफरेंस इतना देखने के लिए मिल रहा है वो कैसा हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो वैश्विक स्तर पर APEDA, ठीक है, एपीडा नाम का एक आ, आ, संगठन बनाया गया, एपीडा, ठीक है, कब बनाया गया, ए ए पी ई डी ए, जो एपीडा नाम का संगठन था 1950।
में बनाया गया और 1985 में वैश्विक स्तर पर ये लागू हुआ, तो इसका प्रभाव भारत में भी हुआ और प्रभाव क्या हुआ उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। पहले इसका जो फुल फॉर्म होता है agriculture and processed food product, ठीक है, agri agriculture and processed processed food food products, ठीक है, agriculture and processed food product export development authority, ठीक है, export development authority, export development development authority, ठीक है। इसकी स्थापना कब की गई? तो 1985 में की गई। और जैसे ही इसकी स्थापना हुई तो फिर खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में क्रांति आ गई और सभी देशों ने इसकी महत्वता को समझा। ए से हो गया एग्रीकल्चर और पी से हो गया प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स और ई से हो गया एक्सपर्ट और डी से हो गया डेवलपमेंट और ए से हो गया अथॉरिटी। तो इस संगठन के आने के बाद 1985 में इस क्षेत्र में क्रांति आई और क्रांति के तहत क्या हुआ कि भारत सरकार का भी ध्यान इस ओर गया और भारत सरकार ने एक बड़ा सा निर्णय लेते हुए सीधे तौर पर 1988 में क्या कर दिया, सीधे तौर पर 1988 में खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय की स्थापना कर दी। क्या कर दिया? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की स्थापना कर दी। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय की स्थापना कर दी गई। उद्योग मंत्रालय की स्थापना की गई। अब देखिए प्रीलिम्स में यहां से प्रश्न कहीं से भी पूछा जा सकता है। यह भी पूछा जा सकता है कि एपीडीए की स्थापना कब हुई थी, स्थापना वर्ष पूछा जा सकता है, या फिर भारत में खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय को कब स्थापित किया गया, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो प्रीलिम्स में आपसे इनमें से कोई भी चीज पूछी जा सकती है। वीडियो को लाइक शेयर करते जाइए सभी मित्रों तक, और वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर जरूर कर दीजिएगा, राइट। तो यहां तक आपको सारी चीजें क्लियर हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और खाद्य प्रसंस्करण कितने चरणों में संपन्न होता है उसको समझते हैं कि इसके जो मुख्यतः तीन चरण हैं उनकी चर्चा हम कर लेते हैं, ठीक है। जो खाद्य प्रसंस्करण है, खाद्य का प्रसंस्करण है, जो खाद्य प्रसंस्करण है वो मुख्यतः तीन चरणों में पूरा होता है। उन तीनों चर्चों की तीनों चरणों की हमें चर्चा करना है। पहला चरण यहाँ पे लिखेंगे, दूसरा चरण और यहाँ हो जाएगा आपका तीसरा चरण।
जो पहला चरण है इसे हम प्राथमिक प्रसंस्करण के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसे हम? प्राथमिक प्रसंस्करण कहते हैं, प्रसंस्करण कहते हैं। और प्राथमिक प्रसंस्करण में क्या होता है? प्राथमिक प्रसंस्करण और इसको कुछ नहीं, द्वितीयक प्रसंस्करण, द्वितीयक और प्रसंस्करण। और यहां से प्रीलिम्स में कैसे बनेगा, मेंस में क्या पूछा जाएगा वो भी बता देता हूं। और यहां पे तृतीयक प्रसंस्करण, तृतीयक प्रसंस्करण। इस बार के प्रीलिम्स में एक प्रश्न पूछा था सोडियम ग्लूटामेट वाला, स्वाद बढ़ाने में होता है या संरक्षित करने में होता है, बाद में दोनों मान लिया गया, लेकिन क्या, क्या होता है, कैसे ये स्वाद बढ़ाता है और क्या करता है, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंत में, शायद बता पाऊं या नहीं बता पाऊंगा तो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, सोडियम ग्लूटामेट के बारे में। अब जो प्राथमिक प्रसंस्करण है, फिर द्वितीयक प्रसंस्करण, तृतीयक प्रसंस्करण, यहां पे क्या पूछा जाता है? यहां मतलब ये पूछा जाता है कि यदि हमने ब्रेड खा रहे हैं हम, तो वो किस प्रसंस्करण में तैयार हुई है? क्या पहले प्रसंस्करण में तैयार हुई है कि दूसरे प्रसंस्करण में तैयार हुई है या तीसरे प्रसंस्करण में तैयार हुई है, ठीक है। तो पहले वाला जो प्रसंस्करण है, प्रसंस्करण का अर्थ तो आप लोग समझते ही हैं, प्रसंस्करण का सीधा सा अर्थ है किसी भी चीज को उपयोगी बनाना, अर्थात और उपयोगी बना देना, ठीक है, उपयोगी या और उपयोगी बना देना। तो प्राथमिक प्रसंस्करण में होता क्या है कि प्राथमिक प्रसंस्करण में भौतिक क्रियाओं द्वारा कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार किया जाता है। सीधा सा यहां पे लिख देना है आपको, इस प्रसंस्करण में भौतिक क्रियाओं द्वारा, भौतिक क्रियाओं द्वारा, क्रियाओं द्वारा कच्चे माल की गुणवत्ता में, कच्चे माल की गुणवत्ता में क्या किया जाता है? कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार किया जाता है। ये है बस, सुधार किया जाता है। अब क्या सुधार किया जाता है? कच्चा माल कौन सा है? तो कच्चा माल, यहां पे एक उदाहरण तीनों चीजों में लिखेंगे अपन, ठीक है। एक उदाहरण लेते हैं जिसको तीनों चीजों में हम समझेंगे। एक उदाहरण हमने लिया, तो उदाहरण ये है कि आपके खेत से जो फसल थी वो फसल आई, गेहूं की फसल थी, गेहूं की थ्रेसिंग करने के बाद जो गेहूं आया वो कैसा है? कच्चा माल है आपका। उस कच्चे माल को आप प्रसंस्कृत करेंगे, प्रोसेस्ड करेंगे। क्या प्रोसेस्ड करेंगे? उसमें से गांठें जो रहेंगी उनको अलग करेंगे, कचड़े को अलग करेंगे, बारीक कचड़े को अलग करेंगे, मोटे कचड़े को अलग करेंगे, छोटे-छोटे दाने वाले गेहूं को अलग करेंगे, गेहूं में अन्य कोई बीज शामिल हैं तो उनको अलग करेंगे। ये पूरी की पूरी प्रोसेस समझ लीजिए आप।
इससे क्या हो जाएगा, एक उच्च क्वालिटी का गेहूं अलग हो जाएगा, छोटा और निम्न क्वालिटी का गेहूं अलग हो जाएगा, इसमें जो अनेकों बीज खरपतवार मिले होंगे वो अलग हो जाएंगे, मोटा कचड़ा अलग कर दिया जाएगा, छोटा कचड़ा अलग कर दिया जाएगा, तो बिल्कुल एक उच्च क्वालिटी का गेहूं हमें प्राप्त हो जाएगा। ये पूरी की पूरी जो भौतिक क्रियाओं द्वारा हमने कच्चे माल की गुणवत्ता में जो सुधार किया है वो आपका किसमें आएगा, वो आपका प्राथमिक प्रसंस्करण में आता है। इसमें कुछ भी नहीं किया जाता है, केवल इतना सा काम किया जाता है कि जो हमारा कच्चा माल है उसमें हम और अच्छा और अच्छी गुणवत्ता करें, थोड़ा सा और सुधार कर दें। क्या सुधार कर सकते हैं, मतलब एक मोटा मोटा थोड़ा सा प्रसंस्करण, इसमें कोई रासायनिक पदार्थों का यूज नहीं किया जाता है, इसमें कोई तकनीकी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन मशीनों के द्वारा इस कार्य को जल्दी कर लिया जाता है। ऐसे ही आलूओं के संदर्भ में लें आप, तो आलू आपका खेत से खुदाई करके आया है आलू, और वो आलू आपके घर में पड़ा हुआ है और मिट्टी विट्टी लगी हुई है, छोटे मोटे सब उसी में लगे हुए हैं। आप क्या करोगे, उनको फटाफट बढ़िया धुलाई मशीन में डाल के धुलाई कर लो, या ऐसे ही आप टब में भर करके उनको अच्छे से साफ सुथरा कर दो, धुलाई कर दो। एक प्रोसेस हो गई। जो आपका मिट्टी लगा आलू जो बिकता मार्केट में, उससे ज़्यादा कीमत पे ये ये बिकेगा, और आपने कुछ कुछ भी ज़्यादा नहीं किया है, केवल धो, धो दिया है, साफ कर दिया है, मिट्टी को हटा दिया है। दूसरा, यदि आप उसको छांट करके छोटे आलू अलग, बहुत बड़े आलू अलग, मीडियम आलू अलग और एक अच्छी क्वालिटी के एवरेज आलूओं को अलग कर दोगे निकाल के, तो भी एक सेपरेट आलू आपके पास आएगा, उसकी कीमत और मिक्स आलूओं की कीमत में डिफरेंस आ जाएगा। छोटे आलू कम कीमत पे जाएंगे और जो मीडियम साइज के आलू हैं वो अच्छी कीमत पे जाएंगे। तो यही प्रोसेस है। सीधा सीधा समझाने का मतलब है कि प्राथमिक प्रसंस्करण जो होता है, भौतिक क्रियाओं द्वारा कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार करने को ही हम प्राथमिक प्रसंस्करण कहते हैं। जैसे जैसे आपने क्या किया है, गेहूं की सफाई करना, ठीक है, गेहूं की सफाई करना। सफाई कैसे करना मैं पूरी चीजें समझा चुका हूं, यहां लिखने की जरूरत नहीं है, लिखने में आपको यही लिख देना है। गेहूं की सफाई करना, खरपतवार के बीजों को हटाना, उसमें से छोटे और अस्तित्वहीन बीजों को नष्ट करना और पतला और मोटे कचड़े को अलग करना, ये सारी चीजें जो है प्रोसेस में आ जाएंगी। गेहूं की प्रोसेस करना, सफाई करना। अब देखते हैं हम जो द्वितीय प्रसंस्करण है, द्वितीय प्रसंस्करण ये क्या होता है, तो इसमें थोड़ा सा भौतिक क्रियाओं के साथ रासायनिक क्रियाओं का भी यूज होता है। तो यहां पे लिखेंगे भौतिक भौतिक क्रियाओं भौतिक क्रियाओं के साथ साथ भौतिक क्रियाओं के साथ रासायनिक रासायनिक क्रियाओं के प्रयोग से, रासायनिक क्रियाओं के प्रयोग से प्रयोग से कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार करना, कच्चे माल की गुणवत्ता में गुणवत्ता में सुधार करना। लेकिन यहां पे याद रखिएगा, और इसमें जो छोटा डिफरेंस है, केवल इतना सा डिफरेंस नहीं है कि प्राथमिक प्रसंस्करण में हमने भौतिक क्रियाओं द्वारा कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार किया और यहां पे हमने भौतिक और रासायनिक, केवल इतना डिफरेंस नहीं है। द्वितीय जो प्रसंस्करण होता है इसमें जो कच्चा माल है उसे उपयोग लायक बना दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? उपयोग लायक बना दिया जाता है। तो भौतिक क्रियाओं के साथ रासायनिक क्रियाओं के प्रयोग से कच्चे माल की गुणवत्ता में सुधार कर उपयोग, उपयोग लायक बनाना, ठीक है, उपयोग योग्य बना देना, उपयोग लायक बनाना इस प्रोसेस में होता है। इसका उदाहरण देखें हम कि इसका जो उदाहरण है वो क्या है। तो जो हमने पहले प्रसंस्करण में देखा था कि गेहूं को केवल साफ कर दिया गया है, उसको धो दिया गया है, कचड़े वचड़े को सब साफ करके बिल्कुल परफेक्ट कर दिया गया है। इस प्रसंस्करण में क्या होता है, गेहूं से आटा बनाना, गेहूं से आटा बनाना। अब देखिए, गेहूं को हमने पहले प्रसंस्करण में जो चीज हमारी कच्चे माल को हमने केवल प्रोसेस किया था, लेकिन इतना प्रोसेस नहीं किया था कि हम उसका डायरेक्ट यूज कर सकें या हम उसको उपयोग में ला सकें। लेकिन दूसरे प्रसंस्करण में इतना हो जाता है कि जिस भी कच्चे माल को हमने प्रोसेस किया है उसे इतना प्रोसेस कर दिया जाता है कि उसको उपयोग कर लिया जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अब गेहूं का आटा आपके सामने है, आटे से विभिन्न चीजें बनाकर आप खा सकते हैं, राइट। इसी प्रक्रिया में आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रकार का जो प्रसंस्करण है उसको समझ लेते हैं। और जो तीसरा प्रसंस्करण है ये कैसा प्रसंस्करण है यहां समझिएगा। जो तृतीयक प्रसंस्करण है इसमें भौतिक क्रियाओं का यूज होता है, रासायनिक क्रियाओं का यूज होता है, जैविक क्रियाओं का यूज होता है। भौतिक, रासायनिक और जैविक क्रियाओं का प्रयोग करके कच्चे माल को तुरंत खाने योग्य बना लिया जाता है। आटे को तो आप तुरंत नहीं खा सकते, आटे को तो कुछ ना कुछ बनाना पड़ेगा, लेकिन कच्चे माल को इतना प्रोसेस कर दिया जाता है कि तुरंत आप खा सकें। और यहां समझ लीजिए, इस प्रसंस्करण में क्या होता है, भौतिक, भौतिक कॉमा रासायनिक, भौतिक रासायनिक व भौतिक रासायनिक व जैविक क्रियाओं द्वारा, जैविक क्रियाओं द्वारा, क्रियाओं द्वारा कच्चे माल को, भौतिक क्रियाओं द्वारा कच्चे माल को तुरंत खाने योग्य बना दिया जाता है, खाने योग्य बना दिया जाता है। ठीक है, यहां तक दिखाई दे रहा होगा आपको, बना दिया जाता है। ठीक है, कैसे बना दिया जाता है यहां ध्यान से सुनिए। जैसे या उदाहरण के तौर पे आप देखें तो आप यहां क्या देखेंगे, जैसे हमने यहां पे केवल हमारे पास गेहूं था, हमने उसको साफ सफाई की, पहला प्रसंस्करण हो गया। साफ सफाई करने के बाद में हमने उसको पीस दिया, चक्की में डाल के पीस दिया, आटा बना दिया, दूसरा प्रसंस्करण हो गया। अब उसी आटे को हम क्या कर दें कि गेहूं के आटे से या आटे से, ठीक है, आटे से या तो हम बिस्किट बना लें, बिस्किट या ब्रेड, कुछ भी बना लो, ब्रेड, बिस्किट या ब्रेड, ठीक है, बनाना। यदि हमने बिस्किट या ब्रेड बना दिया तो बिस्किट आप खोलेंगे और तुरंत खाना शुरू कर देंगे। तो ये है आपका तीसरा प्रसंस्करण। यहां तक कोई डाउट हो फटाफट पूछो किसी प्रकार का। जी हाँ, लड्डू भी बना लिए जाएं, ये भी एक तीसरा प्रसंस्करण हो जाएगा। नमस्ते अमित दुबे जी। चलिए फटाफट बताइए, कोई डाउट तो नहीं है? वीडियो की लिंक को सभी दोस्तों तक शेयर किया है आपने या नहीं किया है, फटाफट बताइए। तो चलिए अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और यहां तक आपको समझ में आ गई होंगी सारी चीजें, समझ में आ गई हैं या नहीं आ गई हैं। तो पहला प्रसंस्करण क्या करता है कि केवल भौतिक क्रियाओं का यूज करके हम जो भी हमारा कच्चा माल है उसकी हम साफ सफाई कर लेते हैं, पहला प्रसंस्करण कंप्लीट। दूसरे प्रसंस्करण में जाती है चीज तो उसी कच्चे माल को हम इतना प्रोसेस कर देते हैं, चाहे भौतिक या रासायनिक क्रियाओं का यूज करके, कि उसको हम उपयोग कर सकते हैं, उपयोग करने के लायक बना देते हैं। ठीक है, और तीसरा प्रसंस्करण इतना महत्वपूर्ण है कि किसी चीज को हम इतना प्रसंस्कृत कर, प्रसंस्कृत कर देते हैं कि उसको आप लंबे समय तक, एक लंबे समय तक खराब होने से बचा सकते हैं, और दूसरा तुरंत खाने योग्य बना देते हैं। डिब्बा बंद भोजन देखते हैं आप, तुरंत खाने हो, खोलो और खाना शुरू कर दो। बिस्किट का पैकेट लाओ, फाड़ के खा लो। ऐसे ही आप आटे से बिस्किट है, ब्रेड, तमाम चीजें बना सकते हैं। आलू से, आलू का यदि हम उदाहरण लेते तो पहली प्रकार से आलू की साफ सफाई की जाती, क्रेटों में भरा जाता, छोटे आलूओं को अलग किया जाता। दूसरे प्रोसेस में क्या किया जाता, आलूओं को छील करके काट करके, आ, काट करके प्रोसेस किया जाता। और तीसरे प्रोसेस में क्या होता कि आलू की चिप्स बना ली जाती। तो पहली चीज में साफ सफाई, दूसरे में उसको खाने योग्य बना, दूसरे में उसको खाने के योग्य बना देना, लेकिन तीसरे में हम तुरंत खाने योग्य बना देना। ठीक है, यहाँ पे यदि हम आलू को काट देंगे तो उससे सब्जी बना लो, आलू से विभिन्न प्रकार की चीजें बना लो, वो ठीक है, लेकिन यहाँ तो हम तुरंत खाने योग्य की बात करें। तीसरे प्रसंस्करण में आपने चिप्स का पैकेट फाड़ा और खाना शुरू कर दिया। तो चलिए इसी क्रम में अब आगे बढ़ते हैं।
और मध्य प्रदेश की बात की जाए तो मध्य प्रदेश की जो खाद्य प्रसंस्करण नीति थी 2016 में घोषित की गई थी। कब घोषित की गई थी? 2016 में मध्य प्रदेश सरकार ने भी अपनी खाद्य प्रसंस्करण नीति की घोषणा की थी। और मध्य प्रदेश में सबसे प्रमुख जो है एक आ, मेगा फूड पार्कों की योजना है। मध्य प्रदेश में क्या हो रहा है, जैसे आ, आ, जो आपकी मध्य प्रदेश सरकार की जो संपदा योजना है, केंद्र सरकार की संपदा योजना, उसमें भी फूड पार्कों की स्थापना की जा रही है। ऐसे ही मध्य प्रदेश सरकार भी खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देने के लिए फूड पार्कों की योजना लाई है। फूड पार्कों का निर्माण लगातार मध्य प्रदेश में हो रहा है। और मध्य प्रदेश के पहले मेगा फूड पार्क की बात करें तो आपको पता है कसरावद खरगोन में स्थापित किया गया था। खरगोन के कसरावद में मध्य प्रदेश का पहला मेगा फूड स्थापित किया गया था। वहीं दूसरे नंबर पर हम बात करें निजी क्षेत्र के फूड आ, मेगा फूड पार्क की, तो निजी क्षेत्र का जो मेडा मेगा फूड पार्क था वो आपका देवास जिले में स्थापित है। और राज्य का पहला निजी पूछा जाए तो आप देवास, और पहला पूछा जाए तो आप कसरावद खरगोन, राइट। दोनों चीजें में डिफरेंस है, याद रखिएगा। लेकिन मध्य प्रदेश का जो मध्य प्रदेश का जो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग है उसकी बात की जाए तो यहां पर मैं तीनों चीजों को लिख के बता देता हूं। मध्य प्रदेश का खाद्य प्रसंस्करण उद्योग है, ठीक है, मध्य प्रदेश का खाद्य प्रसंस्करण उद्योग पूछा जाए तो ये कहां पर है आपका, ये फटाफट बताइए। ये आपका है कहां पे? जग्गा खेड़ी में। जग्गा खेड़ी कहां है? जग्गा खेड़ी है मंदसौर में, ठीक है। वैसे तो आप मध्य प्रदेश की क्लासों में इन चीज़ों को पढ़ लोगे, और जब आपसे यहाँ पूछा जाए दूसरा कि मध्य प्रदेश का पहला, मध्य प्रदेश का पहला खाद्य प्रसंस्करण वो मेगा फूड पार्क, पहला मेगा फूड पार्क, तो ये कहां पर है आपको पता होना चाहिए, कसरावद खरगोन, कसरावद खरगोन, ठीक है, खरगोन। और निजी क्षेत्र का कहां पे है? दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है। ये मध्य प्रदेश सरकार का है और ये है मध्य प्रदेश का पहला निजी, मध्य प्रदेश का पहला निजी mega food park, mega food park. और ये मेगा फूड पार्क कहाँ है? तो देवास जिले में मौजूद है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का देवास वाला पूछा गया, किस कौन सा पूछा गया है इसमें आप याद रखिएगा। वंदना क्या हो गया? वंदना विश्वकर्मा नोशर, अमित दुबे।
Bharti Rajput good evening, Dewas में लड्डू वर्मा, जी हाँ। अब देखिए यहां पे ये चीजें आपको समझ में आ गई। अब हम थोड़ा सा क्या समझ लेते हैं कि प्रसंस्करण का महत्व या फिर आवश्यकता, दोनों चीजें लगभग एक ही हैं। और daily answer writing practice programme में मैंने ये प्रश्न दिया था कि भारत में खाद्य प्रसंस्करण की आवश्यकता क्यों है या इसके महत्व की व्याख्या कीजिए। और एक बड़ा प्रश्न बनाया था मैंने, लगभग 11 अंक का प्रश्न बनाया था और 250 शब्दों में आपको वो लिखना था। फिर मैंने क्लास में बताया भी था कि आपको क्या लिखना था, क्या नहीं लिखना था। तो daily answer writing practice programme की क्लासें आपने नहीं देखी हैं तो देखिएगा, उसमें डे 22 से डे 27 तक मेरी क्लासें थी। तीन क्लासें विश्व भूगोल की, तीन क्लासें थी भारत भूगोल की। तो भारत भूगोल की क्लास में मैंने इस टॉपिक को पढ़ाया था, समझाया था आपको, राइट। अब प्रसंस्करण का महत्व या आवश्यकता आप अपने अनुसार बहुत अच्छा लिख सकते हैं, इसको बहुत शानदार लिख सकते हैं। जैसे यहां पे मैं आपसे बात करूं कि खाद्य प्रसंस्करण की आवश्यकता, ठीक है, खाद्य प्रसंस्करण की आवश्यकता, खाद्य प्रसंस्करण का महत्व समझ लेते हैं पहले, फिर आवश्यकता की बात करेंगे, ठीक है। खाद्य प्रसंस्करण का महत्व क्या है, अब आप ही लिखेंगे फटाफट फटाफट, कोई ज्यादा समय भी नहीं लगेगा और एक एक करके आप पॉइंट लिखेंगे। क्या लिखेंगे, महत्व क्या है इसका। अब बताना शुरू कीजिए कि इसका जो महत्व है वो कौन सा, कौन कौन सा महत्व है। खाद्य प्रसंस्करण, सपोज that आपके पास में खाद्य को प्रसंस्कृत करने की कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं है और आप एक बड़े किसान हैं जिसमें आप कृषि के साथ पशुपालन को भी बढ़ावा दे रहे हैं, तो आपके पास में प्रतिदिन के प्रतिदिन क्या होता है, कम से कम 40 से 50 क्विंटल दूध हो रहा है, आपके पास में टमाटर भी आ रहे हैं, फल भी आ रहे हैं, ऐसी चीजें हैं जिनको तुरंत ही मार्केट में नहीं बेचा गया तो आप उनको या तो प्रसंस्कृत करना पड़ेगा या फिर उनको बेचना पड़ेगा। क्योंकि प्रसंस्कृत करने के लिए आपके पास कोई साधन नहीं है, तकनीकी रूप से आप सक्षम नहीं हैं कि आप थोड़े जानकार हो तो आप क्या करोगे। तो इस समय हमें किसकी आवश्यकता महसूस होगी? इस समय हमें खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों की या मेगा फूड पार्क की आवश्यकता महसूस होगी। वो आवश्यकता को हम अलग लिख लेंगे। लेकिन यदि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग लगे हुए हैं तो इनका महत्व क्या हो जाता है, ये आपको कुछ बिंदुओं में यहां पर लिखना है। मेंशन कीजिए फटाफट।
जैसे टमाटर हैं आपके, यदि आपके पास कोई खाद्य प्रसंस्करण नहीं होता, शीत संग्रह गृह नहीं होते, कोल्ड स्टोरेज नहीं होता, तो आपके पास से जो 40 किलो टमाटर या 50 किलो टमाटर आपने खेत से तोड़े थे, आप उनको मार्केट में ले जाना चाहते थे, लेकिन मार्केट में भाव अच्छा नहीं मिल रहा है, 8 से 10 रुपए किलो चल रहे हैं, और आप जानते हैं कि यदि हमने 4 महीने रोक लिए टमाटर तो वही टमाटर आपके 40 से 50 रुपए किलो भी जा सकते हैं। तो आप क्या करोगे, आप उन टमाटर को कोल्ड स्टोर या खाद्य जो संरक्षण या खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों में स्थापित करोगे, मेगा फूड पार्कों में रख दोगे और 4 से 5 महीने बाद उनको निकाल करके अच्छा भाव प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला तो आपका पॉइंट जो होगा वो ये होगा कि खाद्य पदार्थों की खाद्य पदार्थों की उत्तरजीविता को, उत्तरजीविता समझते हैं, उत्तरजीविता को या जीवन काल लिख दीजिए, या जीवन काल को, जीवन काल को बढ़ाना सबसे महत्वपूर्ण हो गया। कैसे बढ़ाना? आपने जो टमाटर तो तोड़ ही लिए थे, वो टमाटर तो 24 घंटे के अंदर अंदर खराब होने वाले थे, लेकिन यदि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग है तो उसी टमाटर का जीवन काल बढ़ जाएगा, मतलब 4 से 5 महीने तक वो कोल्ड स्टोर में आसानी से रखे रहेंगे और वो खराब नहीं होंगे। तो इससे क्या हो गया कि जो कोल्ड स्टोर में रखे रहे तो उनका जीवन काल क्या हो गया, बढ़ गया। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा कि इस समय जो हमें रेट मिल रहा था वो 8 से 10 रुपए किलो का मिल रहा था, 4 महीने हमने रख लिया तो हमारा थोड़ा सा लागत तो बढ़ गई, लेकिन 4 महीने बाद हमारा रेट 3 से 4 गुना हो गया। अर्थात दूसरा पॉइंट होगा किसानों को, किसानों को अतिरिक्त लाभ पहुंचाना। क्या करना, अतिरिक्त लाभ पहुंचाना, किसानों को अतिरिक्त लाभ पहुंचाना। ठीक है, दूसरा पॉइंट हो गया आपका कि किसानों को क्या हो जाएगा, अतिरिक्त लाभ हो जाएगा, एक्स्ट्रा इनकम हो जाएगी। तीसरा, यहां पे हम लिखेंगे, जैसे अभी तक क्या था कि हमने खेती की थी, इस क्षेत्र पर हमने खेती की और टमाटरों को हमने उगाया था और सारे टमाटरों को हमने यहां से एकत्रित किया और यहां मार्केट था, मार्केट में गए, हमने यहां मार्केट में अपना माल बेचा, जो बिक गया सो ठीक, नहीं बिका सो हमने फेंक दिया या अपने पशुओं को खिला दिया। तो केवल यहां पे किसान, किसान के घर वाले और यहां पे जो बेच रहे होंगे फल, वो लगभग 2 लोगों का यहां पे क्या हो गया, रोजगार चल रहा था। लेकिन ये हमने प्रसंस्करण उद्योग लगा दिए तो इससे क्या हो गया कि अब हमारा जो माल है यहाँ जो बिका सो बिका, नहीं बिका सो हम यहाँ गए और यहाँ पे हमने मेगा फूड पार्क में रख दिया, तो ये मेगा फूड पार्क वाले को भी रोजगार मिल गया, क्योंकि इसने इसकी फसल को बचाया और अच्छा समय आने पे इसको वापस कर दिया। अर्थात रोजगार के अवसर।
रोजगार के नए अवसर उत्पन्न हो, होते हैं, नए अवसर उत्पन्न हुए। यदि कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप आराम से लिख सकते हैं, रोजगार के नए अवसर उत्पन्न होते हैं। एक ये भी महत्व हो गया, ठीक है। महत्वपूर्ण पॉइंट है, एक एक चीज आप आराम से समझ पा रहे हैं ना। कोहली की कप्तानी में टी ट्वेंटी विश्व कप के दौरान खिलाड़ी ढेर हो गए, वो घरेलू सीरीज में न्यूजीलैंड के खिलाफ शेर हो गए। पहले जिनके बल्ले से रन नहीं आ रहा था वे अब ताबड़तोड़ बार कर रहे हैं। गजब। ये किसी की कप्तानी से, हाँ मतलब एक जो है निर्णय होते हैं कप्तान के, ये चीज हम मान सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो खिलाड़ी, खिलाड़ी तो वही थे, ये चीजें कोई अस्तित्वहीन है। यहाँ पढ़ाई में माहौल मत बनाइए वहां का। दूसरा, यहाँ पे हम देखेंगे कि लोग जब इस चीज से, जैसे मेगा फूड पार्क है तो यहाँ पर क्या हो जाता है, इस तरह के खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों को बढ़ावा दिया जा रहा है, तो यहाँ से हम कृषि में नई नई विविधताओं का प्रयोग करेंगे। कृषि में विविधता को बढ़ावा मिलता है, विविधता, विविधता को, डाइवर्सिटी को बढ़ावा मिलता है, विविधता को बढ़ावा देना, ठीक है। कृषि की विविधता को बढ़ावा दिया जा रहा है, जैसे एक ही समय पे हम अलग अलग फसलें उगाएं, ये करें, तकनीकी रूप से संपन्न हो रहे हैं किसान, तो उसका भी फायदा होगा। दूसरा, जैसे हमारे पास जो एक्स्ट्रा उत्पादन होता था उसको हम, हमें जल्दी से जल्दी बेचना पड़ता था, यदि हमने जल्दी नहीं बेचा तो वो नष्ट हो जाता था। लेकिन यहाँ पे हमने खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों की स्थापना करके विभिन्न प्रकार के ट्रक वगैरह, एसी वगैरह व्यवस्थित लगा करके और उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना आसान हो गया है और विदेशों तक में चले जाते हैं। इसलिए हम लिख सकते हैं कि निर्यात आय को बढ़ावा दिया जाता है, निर्यात आय को बढ़ावा दिया जाता है, निर्यात आय को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। कोई डाउट हो तो फटाफट पूछिए। इसके अलावा और क्या चीजें होती हैं, तो पोषण स्तर में सुधार होता है। पोषण स्तर में सुधार कैसे होता है, जैसे अभी तक क्या हो रहा था कि आपको जो टमाटर है वो मौसम में ही प्राप्त हो रहा था, मौसम के विपरीत आपको टमाटर नहीं मिल रहा था। या और कोई चीजें ले लीजिए, सेब ले लीजिए या आलू ले लीजिए, जिनका जब मौसम चलता है उसी समय मिल रहे थे आपको, लेकिन अब आप बेमौसम भी प्राप्त कर सकते हैं। और ये कैसे संभव हुआ है? खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों के माध्यम से। जैसे बरसात के समय आपको जुलाई में टमाटर नहीं मिल सकता था क्योंकि उस समय फल नहीं आते हैं, लेकिन खाद्य प्रसंस्करण या कोल्ड स्टोर में रखे हुए टमाटर उस समय भी अवेलेबल रहते हैं। तो इससे क्या हो गया कि जिनमें पोषण स्तर में भी सुधार हो रहा है उस समय भी आप खा सकते हैं, उससे आपको पोषण मिलेगा। तो पोषण स्तर में सुधार करना, पोषण स्तर में वृद्धि की जाती है, ये भी इसका एक महत्व हो गया। इसके अलावा और देखेंगे आप तो विपरीत मौसम में वस्तुओं की आपूर्ति करना, विपरीत मौसम में या प्रतिकूल मौसम में, प्रतिकूल मौसम में, मौसम में वस्तुओं की, वस्तुओं की आपूर्ति जो है संभव करना, आपूर्ति संभव बन जाती है, ठीक है। चलिए, तो ये थे कुछ आपके क्या महत्व। महत्व क्या है खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों के महत्व क्या है, खाद्य पदार्थों की उत्तरजीविता को या जीवन काल को बढ़ावा देना, किसानों को अतिरिक्त लाभ पहुंचाना, रोजगार के नए अवसर उत्पन्न करना, कृषि में विविधता को बढ़ावा देना, निर्यात आय को बढ़ावा देना, पोषण स्तर में वृद्धि करना, प्रतिकूल मौसम में वस्तुओं की आपूर्ति संभव बनाना, ऐसे तमाम चीजें हैं जो आप इसमें लिख सकते हैं, राइट। जीववास में कमी या ह्यूमस की कमी। चलिए, तो यहाँ पर ये रहा आपका एक टोटल जो चीजें हम बता रहे थे आपको प्रसंस्करण। अब प्रसंस्करण के अलावा इसकी जो आवश्यकता है, आवश्यकता क्यों है, ये आप लोग लिखिएगा, घर पे लिखिएगा, बाकी कल हम लिखेंगे, यहाँ पे बताएंगे आपको कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की आवश्यकता क्यों है, आवश्यकता क्यों है, ठीक है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों की आवश्यकता क्यों है और भारत में इसकी संभावनाएं क्या हैं, ये आपको लिखना है। यदि आप लिखते हैं तो ठीक, वरना कल की क्लास में हमें विभिन्न प्रकार के उद्योगों की चर्चा करना है, जैसे जैम बनता है, कैसे बनता है, किन फलों से बनता है, जेली का निर्माण कैसे होता है, ठीक है, जैम है, जेली है, मुरब्बा है, स्वैकस है, ठीक है, मुरब्बा है, ठीक है। इसके बाद जो विभिन्न प्रकार के पेय पदार्थ हैं, कॉर्डियल है, नेक्टर है, बार्ली वाटर है, ठीक है, इन सारी चीज़ों की चर्चा हम कल की क्लास में करेंगे। और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण आधारित उद्योग कौन-कौन से हैं और भारत में इनकी क्या संभावना बन रही है, भारत जैसे विशाल देश में खाद्यान्न की आपूर्ति कर पाना भी एक चुनौती है, वहां पर इतना बड़ा एक मार्केट है हमारे लिए, और यहाँ पे यदि हम खाद्य प्रसंस्करण करते हैं तो निश्चित तौर पे बड़ा फायदा होगा, देश को भी फायदा होगा, हमारे यहाँ के लोगों को भी फायदा होगा, रोजगार भी बढ़ेंगे, बहुत सारी चीजें यहाँ पे हम पॉजिटिव देख सकते हैं। क्लास यदि पसंद आए तो वीडियो को सभी लोग लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हैं आप लोग, कुछ लोगों को तो ये लगता है कि लाइक कर देंगे तो सर को पैसे मिल जाएंगे, लेकिन याद रखिएगा लाइक करने का कोई पैसा नहीं मिलता है। तो लाइक कीजिएगा, सभी मित्रों तक शेयर कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो अपनी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा क्लास कैसी लगी, और फटाफट सभी मित्रों तक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत। और अभी तक आपके पास, अभी तक आपने नोट्स बुक नहीं किए हैं तो नोट्स बुक कर दीजिएगा, क्योंकि आपको फ़ायदा हो रहा है, सीधे सीधे दो हज़ार रुपये का फ़ायदा हो रहा है। साथ में डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस प्रोग्राम की जो प्रैक्टिस प्रोग्राम भी आपको मिल रहा है, तो डबल फ़ायदा हो रहा है। तेरह सौ पंचानवे की जो चीज़ है वो भी फ्री मिल रही है, साथ में जो आपके नोट्स हैं मात्र कितने बच जाते हैं, छः सौ रुपये में आपको नोट्स मिल रहे हैं, वो भी तैंतीस बुकलेट। चलिए खैर, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।